क्या आपने कभी इंटरनेट की मामूली शुरुआत के बारे में सोचा है या पृथ्वी की जनसंख्या Los Angeles में कैसे फिट बैठती है? सबसे पुराने जीवित जीव या स्कॉटलैंड के इंचनडाउन तेल टैंकों में उल्लेखनीय गूंज के बारे में उत्सुक। मनुष्य और केले के बीच संबंध से उत्सुकता बढ़ी। आश्चर्य है कि क्या चीन की महान दीवार वास्तव में अंतरिक्ष से दिखाई देती है। ऑक्टोपस संचार प्रणालियों, एफिल टॉवर रहस्यों का पता लगाने और क्लियोपेट्रा के समययात्रा कनेक्शन को उजागर करने के लिए तैयार है। पृथ्वी पर चंद्रमा के प्रभाव को समझने के लिए उत्सुक हूँ और क्यों केले वानस्पतिक जामुन है, लेकिन स्ट्रॉबेरी नहीं। दुनिया के सबसे छोटे युद्ध या मिस्र की कब्रों में पाए जाने वाले स्थायी शहद में रुचि। यदि आप हाँ कह रहे हैं तो सामान्य तथ्य एपिसोड शून्य शून्य एक के लिए तैयार हो जाइए। पाँच मिनट के ज्ञान के साथ इस रोमांचक यात्रा के लिए कमर कस लें और सदस्यता लें। फैक्ट नंबर पंद्रह, पहला इंटरनेट संदेश। कभी सोचा है कि इंटरनेट की शुरुआत कैसे हुई? तथ्य यह है कि भेजा गया पहला संदेश एक विनम्र लॉगिन था, लेकिन यह केवल दो अक्षरों के बाद crash हो गया। आज हम जिस विशाल नेटवर्क के बारे में जानते हैं, उसके लिए एक छोटी सी गड़बड़ी। फैक्ट नंबर चौदह, पृथ्वी की जनसंख्या Los Angeles में फिट बैठती है। अंतरिक्ष दक्षता के बारे में उत्सुक। इसे चित्रित करें, यदि पृथ्वी पर प्रत्येक व्यक्ति कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा हो तो वे Los Angeles शहर की सीमा के भीतर फिट होंगे। यह एक ऐसी भीड़ है जिसकी आप तब तक कल्पना नहीं कर सकते जब तक आप इसे देख न लें। फैक्ट नंबर तेरह, सबसे पुराना जीवित जीव। क्या आप यूटा में एस्पेन पेड़ों की एक उल्लेखनीय कॉलोनी Pando के बारे में जानते हैं? यह क्लोनल कॉलोनी लगभग अस्सी हजार वर्ष पुरानी होने का अनुमान है, जो इसे पृथ्वी पर सबसे पुराना जीवित जीव बनाती है। फैक्ट नंबर बारह, दुनिया की सबसे लंबी प्रतिध्वनि। क्या आपने कभी 75 सेकंड तक चलने वाली प्रतिध्वनि के बारे में सुना है? स्कॉटलैंड के इंचनडाउन तेल टैंकों में बिल्कुल ऐसा ही हुआ। प्रकृति का अपना कॉन्सर्ट हॉल युगों युगों से गूंज रहा है। फैक्ट नंबर ग्यारह, मनुष्य अपने डीएनए का 50% हिस्सा केले से साझा करते हैं। आश्चर्य की बात है, ठीक है, मनुष्य और केले अपने डीएनए का लगभग 50% साझा करते हैं। अगली बार जब आप केले का आनंद लें तो इस फल के साथ हमारे आनुवंशिक संबंध को याद रखें। फैक्ट नंबर दस, चीन की महान दीवार को अंतरिक्ष से देखा जा सकता है। आश्चर्य हुआ कि क्या चीन की महान दीवार अंतरिक्ष से दिखाई देती है। लोकप्रिय धारणा के बावजूद अंतरिक्ष यात्रियों ने कहा है कि इसे नग्न आंखों से आसानी से नहीं देखा जा सकता है। एक मिथक का खंडन हुआ। फैक्ट नंबर नौ, ऑक्टोपस के तीन दिल होते हैं। क्या आपने कभी ऑक्टोपस की जटिलता पर आश्चर्य किया है? ये समुद्री जीव एक या दो नहीं बल्कि तीन दिलों का दावा करते हैं, जिनमें से प्रत्येक की परिसंचरण प्रणाली में एक अनूठी भूमिका होती है। फैक्ट नंबर आठ, दुनिया की सबसे पुरानी ज्ञात रेसिपी बियर से प्यार है। पता चला, दुनिया का सबसे पुराना ज्ञात नुस्खा बियर का है, जो पाँच हजार साल से भी अधिक पुराना है। शराब बनाने और अच्छे पिंट का आनंद लेने के शाश्वत आनंद की शुभकामनाएं। फैक्ट नंबर सात, पिरामिड की इमारत की तुलना में क्लियोपेट्रा चंद्रमा पर उतरने के करीब रहती थी। आइए एक क्षण के लिए समय यात्रा करें। क्लियोपेट्रा, जो अक्सर प्राचीन इतिहास से जुड़ी होती है, प्रतिष्ठित पिरामिडों के निर्माण की तुलना में चंद्रमा पर उतरने के करीब रहती थी। इतिहास के दिलचस्प मोड़। फैक्ट नंबर छह, चंद्रमा का पृथ्वी पर प्रभाव। क्या आपने कभी पृथ्वी पर चंद्रमा के प्रभाव के बारे में सोचा है? ज्वार को प्रभावित करने के अलावा यह सूक्ष्मता से पृथ्वी की पपड़ी के बढ़ने और गिरने का कारण बनता है। प्रकृति का दिव्य नृत्य जितना हम समझते हैं, उससे कहीं अधिक प्रभावित कर रहा है। फैक्ट नंबर पाँच, केले जामुन है लेकिन स्ट्रॉबेरी नहीं। प्रकृति का वर्गीकरण हैरान करने वाला हो सकता है। वानस्पतिक दृष्टि से केले जामुन के रूप में योग्य हैं, जबकि स्ट्रॉबेरी आश्चर्यजनक रूप से नहीं है। एक फलदायी तथ्य जो उम्मीदों पर पानी फेर देता है। फैक्ट नंबर चार, दुनिया का सबसे छोटा युद्ध। ऐतिहासिक के प्रति जिज्ञासु एंग्लो-ज़ांज़ीबार युद्ध के नाम सबसे छोटे युद्ध का रिकॉर्ड है, जो केवल 38 से 45 मिनट तक चला था। युद्ध के इतिहास में एक त्वरित समाधान। फैक्ट नंबर तीन, एफिल टावर का गुप्त अपार्टमेंट। क्या आप जानते हैं एफिल टावर में एक गुप्त अपार्टमेंट है? गुस्ताव एफिल का छिपा हुआ रत्न पेरिस के आश्चर्यजनक दृश्य प्रस्तुत करता है और टावर के आकर्षक इतिहास का प्रमाण है। फैक्ट नंबर दो, शहद कभी खराब नहीं होता। आपके लिए एक प्यारा तथ्य, प्राचीन मिस्र की कब्रों में पाया जाने वाला शहद आज भी खाने योग्य है। यह सुनहरा व्यंजन न केवल स्वाद को आकर्षक बनाता है, बल्कि समय की कसौटी पर भी खरा उतरता है। ब्लू व्हेल का दिल समुद्र में गहरे गोता लगाने के लिए तैयार। ब्लू व्हेल का हृदय इतना विशाल होता है कि मनुष्य उसकी धमनियों से तैर सकता है। प्रकृति की भव्यता का एक मनमोहक अनुस्मारक। मन आधिकारिक तौर पर उड़ गया। ठीक है, यदि आपने इन तथ्यों का आनंद लिया है तो हमें एक अंगूठा दे, साझा करें और अधिक दिमाग विस्तृत सामग्री के लिए सदस्यता लेना न भूलें। जिज्ञासु बने रहें और मैं आपको सामान्य तथ्य के अगले एपिसोड में मिलूंगा। तब तक अपने आसपास की दुनिया पर सवाल उठाते रहें। जल्द ही फिर मिलेंगे।